नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Grocery Business के बारे में, Grocery delivery business के बारे में। क्यों Grocery delivery business फेल हो जाते हैं और इसको शुरुआत कैसे करें, आप क्या-क्या चीज़ें हैं, कुछ पॉइंट्स ऐसे डिस्कस करेंगे तो आपको इसमें से कुछ फ़ायदा होने वाला है। बहुत अच्छी चीज़ें समझ में आएंगी इस वीडियो में जो डिस्कस करेंगे। वीडियो पे बने रहिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो देखिए, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप Grocery को ऑनलाइन बेचना चाहते हैं, ऑनलाइन बेचने के लिए आप चाहते हैं कि भाई मुझे ऑनलाइन बेचना है, मैं अपना इस बिज़नेस को ऑनलाइन शुरू कर लूँ, डिलीवरी करने लगूँ, होम डिलीवरी, या फिर अभी आपने कुछ प्लान कर लिया या कर रहे हैं, तो इन टिप्स को ज़रूर सुनिए। देखिए, आप अगर ऑनलाइन बिज़नेस करना चाहते हैं तो इसमें कैसे शुरू कर सकते हैं इसके बारे में पहले बात करेंगे, फिर आगे हम बताएंगे कि क्या-क्या गलतियां हैं वो नहीं करनी। आपको बिज़नेस शुरू करने के लिए क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। देखिए, जब आप बिज़नेस स्टार्ट करेंगे तो इतना आपको पता है, अगर आप ऑनलाइन बेचना चाहेंगे तो ऑनलाइन आज का ज़माना क्या है, मोबाइल ऐप का है और website का है। आप website और मोबाइल ऐप के थ्रू अपने प्रोडक्ट को ऑनलाइन बेच सकते हैं। अब website और ऐप की ज़रूरत क्यों पड़ती है? देखिए क्यों पड़ती है, क्योंकि भाई, आ, जब आप अपने website में या अपने ऐप में जितने प्रोडक्ट हैं आपके उन सबको लिस्ट करेंगे तभी ना कस्टमर अपने मोबाइल में ऐप को डाउनलोड करेगा और देख पाएगा कि हाँ ये ये प्रोडक्ट मिल रहे हैं, फिर वो ऑर्डर कर पाएगा। तो अब वो चाहे आपको कॉल पे बताए, चाहे मैसेज के थ्रू करके बताए कि मुझे ये चीज़ें चाहिए, या ऐप्स के थ्रू आपको ऑर्डर करे। तो ऐप जो है वो थोड़ा प्रोफेशनल हो जाता है, थोड़ा और अच्छी क्वालिटी में होता है। थोड़ा आ, आज की डेट में जो चल रहा है कि भाई ऐप डाउनलोड कर लो और ऐप से ऑर्डर कर दो जब भी आपको ज़रूरत पड़े, तो ये तरीका बहुत अच्छा होता है। कुल मिला के बात एक ही है, चाहे कस्टमर आपके, आपको कॉल करके बोले कि मुझे ये ये Grocery चाहिए, चाहे आपको व्हाट्सएप में मैसेज भेज दे पूरी लिस्ट, या आपको ऐप के थ्रू ऑर्डर कर दे, इतना ही चीज़ें। तो ये तो आपको नॉर्मल सी चीज़ें क्लियर होगा, पता होगा। तो ऐप की ज़रूरत इसलिए है भैया, ऐप और website की, क्योंकि आप अपने प्रोडक्ट को लिस्ट कर पाओ, कस्टमर आसानी से ऑर्डर कर पाए, आपको पूरी जो बिल जनरेट हो जाएगा, कितने रुपए का उसने ऑर्डर किया है, है ना, ये चीज़। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ऐप्स। जब आप ऑनलाइन बिज़नेस को लेके जाएंगे, आप भले ही ऑफलाइन Grocery स्टोर चलाते हैं, लेकिन जब उसे ऑनलाइन लेके जाएंगे तो आपको ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। ऐप बनवाने के लिए आप कहाँ से बनवा सकते हैं, कितने में ऐप बनेगा, तो आप हमारे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर दीजिए, ऐप की डिटेल आपको मिल जाएगी। ऐप हम लोग बना के आपको दे देंगे बीस से पच्चीस हज़ार रुपये में आसानी से, बहुत ही अच्छा ऐप। तो आप हमारे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर दीजिए, डेमो आपको मिल जाएगा। पहली चीज़ तो सॉल्व हो गई हुई, ऐप बन गया। फिर इसके बाद और क्या-क्या चीज़ें लगेंगी। अब जब आप ऐप बना लिए, जब आपके पास ऑर्डर आएंगे, ऑर्डर आने के बाद क्या होता है, Grocery को पैक करना, Grocery को रखना, Grocery को कस्टमर के घर तक पहुंचाना, किस तरीके से आप पहुंचा सकते हो ये आप समझिए। आप Grocery को पैक करने के लिए पॉलीथीन खरीदिए, बैग खरीदिए, है ना। उसके साथ साथ आपके पास बाइक है, क्योंकि जब आप पहुंचाने जाओगे तो पैदल तो जाओगे नहीं, है ना, तो बाइक चाहिए, delivery boy चाहिए, delivery boy आप रखें, delivery boy के साथ साथ और भी चीज़ें। हालांकि ये सारी वीडियोज़ में हम पिछली वीडियोज़ में ये सारी चीज़ें बता चुके हैं, आप आई बटन पर क्लिक कर लो, लिस्ट मिल जाएगी कौन कौन से कैसे इस बिज़नेस को शुरू करें इन डिटेल, मैं एक शॉर्ट में बता दे रहा हूँ, है ना।
तो delivery boy हो गया, आपको बाइक चाहिए होगी, फिर ट्रॉली चाहिए होगी, का आपको उसके साथ साथ डिलीवरी बैग चाहिए होगा आपको, फिर उसके साथ साथ मार्केटिंग के लिए आपको कुछ बैनर, पोस्टर, पम्पलेट, ये सब चीज़ें छपवाने पड़ेंगे, तभी तो आप अपने चीज़ों की मार्केटिंग कर पाएंगे, अपने बिजनेस की मार्केटिंग कर पाएंगे कि आपने ये बिजनेस खोला है। धीरे से आप एक डिजिटल मार्केटिंग प्लेटफॉर्म भी शुरू कीजिए। डिजिटल मार्केटिंग के लिए क्या, आप डिजिटल मार्केटिंग में Facebook पेज, व्हाट्सअप और Instagram, इन सब में थोड़ा बहुत मार्केटिंग शुरू करेंगे तो आपकी जो मार्केटिंग स्टार्ट हो जाएगी, लोग आपको जानने लगेंगे कि आपने बिज़नेस ऑनलाइन किया है, आप इसे चालू कर दीजिए, लोग आपको ऑर्डर करना शुरू करेंगे। जब आप लोग जानेंगे कि हाँ अब होम डिलीवरी भी है। हालांकि आज की डेट में देखो कई कंपनियां जो चल रही हैं, लेकिन मैं इस बिज़नेस को कहाँ पे करें, अभी आप ये भी मैं बताऊंगा कहाँ पे इसे शुरू करना है। तो ये सब चीज़ें पूरा प्लान करें, पूरा बनाएं बिज़नेस को शुरू करने के लिए। अब देखो कहाँ पे शुरू करना है, कैसी जगह है, ये भी थोड़ा समझ लो। बिज़नेस को ऐसी जगह शुरू करना है, कोई बड़ी मल्टी सिटी में अगर करेंगे तो वहाँ पे बहुत बड़े बड़े कॉम्पिटिटर बैठे हैं, तो आप ऐसी जगह पे शुरू कीजिए जहाँ पे अभी कई ऐसी सिटी भैया जहाँ पे अभी ऑनलाइन नहीं आया है, ऑनलाइन चीज़ें नहीं हैं, तो ऐसी जगह को सेलेक्ट करें, वहाँ पे देखें कि हाँ यहाँ ऑनलाइन नहीं है, या कि आप अपने आसपास के गली मोहल्ले तिराहे में भी होम डिलीवरी करना चाहते हैं ताकि आपकी बिक्री ज़्यादा बढ़े, लोग आपसे ऑर्डर करें, आपसे जुड़ें, तो आप भी अपने किराना स्टोर को ऑनलाइन ज़रूर लेके जाएँ, है ना। तो इससे आपको फ़ायदा होगा, बिक्री बढ़ेगी। लोग आजकल ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं भाई, यही चीज़ें, यही कारण से लोग आपसे जुड़ेंगे, है ना। तो आप ऑफलाइन तो हैं, ऑफलाइन अच्छे मार्केट में बन के बैठे हैं, अच्छा दुकान चला रहे हैं, लेकिन ऑफलाइन के साथ साथ ऑनलाइन भी लेके जाएं उसको, ताकि कस्टमर आपसे बना रहे। अगर ऑनलाइन ऑफलाइन नहीं आ सकता कस्टमर तो आपको ऑनलाइन ऑर्डर मार देगा, आप उसे घर तक पहुंचा दें, इससे बिक्री बढ़ेगी और आपके साथ कस्टमर टूट के नहीं जाएगा, क्योंकि आपने ऑफलाइन करके रखा है और ऑनलाइन कोई और शुरू कर लिया तो कस्टमर वहाँ पे चला जाएगा, तो ये भी एक दिक्कत हो जाएगी, है ना। तो ये सब चीज़ें हैं, कैसे बिज़नेस को शुरू करना है, आई बटन पे जाओ, पूरी वीडियो मिल जाएगी डिटेल में कैसे बिज़नेस को शुरू करना है। बहुत मेहनत करके वीडियो बनाई है, जाओ उसको देखना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और समझ में भी आपको बहुत कुछ आएगा। तो ये तो क्लियर हो गया भाई कैसे बिज़नेस को शुरू करना है, कैसे ग्रो करना है, थोड़ा है ना, ये हमने टिप्स दी। और उसके बाद आप समझते हैं क्यों फेल हो जाते हैं, है ना, Grocery startup क्यों फेल हो जाते हैं, मतलब जो ऑनलाइन बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो अक्सर फेल हो जाए हो जाया करते हैं। क्या रीज़न ऐसे, तो रीजंस की बात करेंगे फेल होने का कारण। सबसे पहला है lack of knowledge, lack of clarity, यानी कि आपको नॉलेज नहीं रहता, आप धड़ल्ले से कूद जाते हैं बिजनेस में, आपको ज़रा भी नॉलेज नहीं है ऐप्स के कैसे चलेगा, website कैसे चलेगी, और आप सीधे कूद गए बिजनेस में, तो यहाँ पे फेल होने का कारण होता है। तो पहले लर्निंग करें, सीखें, चीज़ों को जानें, समझें, हमारे साथ जुड़ें, और उसके बाद आप कई चीज़ों को समझ पाएंगे, जान पाएंगे। मार्केटिंग, प्रॉपर मार्केटिंग ना होना, प्रॉपर मार्केटिंग नहीं होती, लोगों को पता नहीं चलता है, आप बिज़नेस लॉन्च कर देते हैं, ऐप लॉन्च कर देते हैं, website लॉन्च कर देते हैं, लोगों को पता ही नहीं आसपास कि भाई ये website लॉन्च हुई है, तब कैसे आपको ऑर्डर मिलेंगे। अब आप सोच रहे हैं ऑर्डर नहीं आ रहा है, ऑर्डर नहीं आ रहा है, दो तीन हफ्ते आपने बिजनेस चलाया, बंद कर दिया। ये एक दूसरा कारण हो सकता है आपका बिजनेस बंद होने का। तो थोड़ा टाइम लगेगा मार्केटिंग करने की, थोड़ा बात करें, थोड़ा हाइप क्रिएट करें, लोगों को बातें करें कि भाई ये बिजनेस शुरू हुआ है, उसकी ग्रैंड ओपनिंग करवा दें थोड़ा सा, है ना, लोगों को पता चल जाए कि आपने ये बिजनेस स्टार्ट किया है, तो वो ऑर्डर तो वो ऑर्डर करना चाहेगा। ये एक अच्छा पॉइंट है। तीसरा फेल होने का कारण है ऑर्डर ना आना। ऑर्डर ना आने का कारण होता है कई जगह आपका जो ऐप्स और website इस तरह का होता है कि लोग ऑर्डर ही नहीं कर पाते, है ना, और ऐप्स और website क्रैश हो जाता है। कई दिक्कतें इस कारण से भी आ, आपका फेल होने का चांस ज़्यादा रहता है, है ना। नेक्स्ट यहाँ पे डिलीवरी अगर आप कर रहे हैं प्रोडक्ट की, और अगर और अगर आपने प्रॉपर डिलीवरी करना शुरू कर रहे हैं, प्रोडक्ट की डिलीवरी कर रहे हैं, तो यार उनमें कई जगह ऐसा होता है कि delivery boy जो है लेट पहुंचता है, जल्दी डिलीवरी ना करना, है ना, तो ये चीज़ें भी थोड़ा सुधारें। तीसरा एक और नेक्स्ट पॉइंट, आपके बिजनेस में यूएसपी क्या है, क्या आप अच्छा यूनिक चीज़ दे रहे हैं, कौन सी अच्छी ऐसे पॉइंट्स आप दे रहे हैं, कौन सा अच्छा ऑप्शन है जो कस्टमर को पसंद आ रहा है आपके बिजनेस में, कौन सा यूएसपी है, यूनिक सेलिंग पॉइंट क्या है आपका। मतलब कि ऑनलाइन डिलीवरी तो बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन आप उसमें खास बात क्या है आपके उसमें। ज़ेप्टो जब आया था तो वहाँ पे दस मिनट में उन्होंने डिलीवरी करना शुरू किया, है ना, और भले ही दस मिनट में डिलीवरी हो या ना हो, लेकिन हाइप तो ऐसा क्रिएट किया कि भाई दस minute delivery, दस minute delivery, ten minute delivery. Even अब बहुत सारे startup टेन मिनट डिलीवरी पे जा रहे हैं। तो कोशिश आप ये करें कि हमको भी कुछ अपने बिजनेस में यूनिक रखना है। अगर आप अपने बिजनेस में कुछ यूनिक पॉइंट रखेंगे तो कस्टमर के लिए ये बेहतर होगा और आपसे वो ज़्यादातर जुड़ेंगे। ये सारे पॉइंट्स मैंने मेरे ख्याल से आपको समझ में आए होंगे। तो पहले थिंक करो, सोचो, समझो, है ना, और चीज़ें बहुत सारी हैं अभी बहुत बताने के लिए इस वीडियो में नहीं हो सकती क्लियर। कमेंट में क्वेश्चन डाल दिया करिए कि आपको ये समझ में नहीं आ रहा तो उस पर हम वीडियो बना दिया करेंगे। तो ये चीज़ें होती हैं, आप इन सब चीज़ों को समझें, जानें, बिज़नेस को स्टार्ट करें, क्योंकि अभी देखो ऑफलाइन स्टोर को रन करना, ऑनलाइन स्टोर को रन करना, कई चीज़ें होती हैं उसमें। स्टॉक कैसे करना है, स्टॉक इन्वेंट्री कैसे मैनेज करेंगे, प्रोडक्ट कैसे डिलीवर करेंगे, स्टाफ को सैलरी कितनी देंगे, कंप्यूटर कौन सा लगाएँ, सॉफ्टवेयर कौन सा लगाएँ, बहुत सारी चीज़ें आती हैं। कमेंट में बताइए आपको समझ में क्या नहीं आया, उस पर हम वीडियो बनाते जाएंगे और ऐसे ही टिप्स हम इस चैनल पर देते रहेंगे। लाइक सब्सक्राइब करना आपका काम है, वीडियो बनाना हमारा काम है। लाइक सब्सक्राइब शेयर करें और मिलते फिर अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।